तो अभी दोस्ता हम आई हैं जयापूर जयापूर पर खड़े हैं बस्टेंड फे अभी यहां से मैं आपको जो पूर है लग बग चीज़े दिखाने वाला हूं पैस पैस चीज़े जो अगर आप कहीं सुबस बड़ा मुश्किल पार्ट होता है सुबह उठना तब सुबह उठे क्यों जाता है यह पता नहीं वैसे गर मुझे नौ मिली पांच मुझे उठाए जाए तो मैं नौ मिल तक उठता हूं तेकिन जब कहीं धोंगे जाना हूं तब अब यह स्टेशन आए है लोग मंजिल पर पहुंच के मज़े लेनी की सुचते लेकिन मैं सफर के मज़े लेता हूं और यही बात हमारी जिन्दीगी पर भी लागू होती है इसी लिए मैंने कभी दिनों से सोचा था कि कहीं टैवल करें तो जैपूर का जल महल मैंने आस्ता करें दिखाने वाला हूं पैस पैस चीजे जो अब तक आपने देखी नहीं भी बिल्कुल नहीं कुछ ऐसी मूर्तिय बनी है जबल दस्ट जगें कि अपना नहीं नहीं चैनल है दोस्कों तो अपने चैनल को कुछा स्पोट करूँ अगर आप लोगी मेरी द्रहाव में लाना चाते हैं नहांस के आपको एक छोटा सब्दायत हो जैसे ही आप लोग स्टेशन उत्रें स्टेशन उतरते ही आपको क्या करने कि रोड क्रोज कर लेना स्टेशन के सामने भूल तो आप बच्पन या साथ नंबर की बस मिलेगी उसमें चड़कर हजमेरी केट आजएए वहां से श्रिफ आपको एक-दो किलोमेटर की पैदल चलने पर आप हावा मेलके आगी आगी हम दोस्तों यहां से जल महिल करते हैं कि हाथ जल अच्छा रहती है अच्छा रहती है झाल झाल